Hello students of class 1 आज हम EBS करेंगे EBS में मैंने आपको chapter number 5 food जो है वो पढ़ा कर complete कर दिया है आज हम उसके book के exercise को करेंगे ठीक है? तो देखिए page number आप 30 निकालिए और question number A देखिए tick the correct answer इसमें से जो questions दिये गए हैं उनमें कुछ options दिये गए हैं उन options में जो सही option है उस पर हमें tick करना है first question है what give us energy to work and play क्या है जो हमें energy देता है काम करने के लिए और खेलने के लिए तो air नहीं, water नहीं क्या होगा? food तो हम food पर tick करेंगे question number 2 we get dash from animals हमें animals से क्या मिलते हैं? milk मिलते हैं milk पर tick करेंगे question 3 which one of these is a fast food इन में से कौन सा fast food है? milk नहीं, fish नहीं क्या है? pizza pizza पर tick करेंगे ठीक है? question number 2 circle the correct word जो word सही है उस पर हमें circle करना है food keeps our body chic, healthy food हमारे body को बिमार करता है या स्वस्त रखता है तो स्वस्त रखता है इसलिए हम healthy पर circle करेंगे question number 2 breakfast is the first slash last meal of the day breakfast हमारे खाने का या फिर बोलो कि दिन का सबसे पहला खाना है या फिर last खाना है सबसे पहला खाना है इसलिए हम इस पर first पर circle करेंगे we have dinner slash lunch at night रात में हम क्या करते है लंच या डिनर रात में हम डिनर करते है डिनर पर circle करेंगे fourth है most of our food comes from plants, animals ज़्यादा तर खाने हमें कहां से प्राफ्ट होते हैं तो plants से या फिर animals से ठीक है fifth है we should never eat covered, uncovered food हमें धका हुआ खाना चाहिए खाना या फिर बिन धका हुआ खाना खाना चाहिए तो हम covered पर circle करेंगे ठीक है तो यह आपको question A, B था question number C आपको खुझ से करना है color the food item that comes from animals यहाँ पे कुछ foods दिये गया है आपको उनको पहचाना है यह plant से आये हुए है या फिर animals से आये हुए है तो इन में से जो animals से आये हुए है उसको आपको color करना है तो एको यह first number क्या है एग है, second mango and third cauliflower तो हम जानते हैं यह दोनों जो है वो plant से हमें मिलते हैं लेकिन एग जो है वो हमें animal से मिलते हैं तो आप इनको color करोगे ठेक आगे के वीडियो में हम question answer करेंगे या spelling करेंगे, दोनों में से कुछ एक करेंगे और आप copy में सिर्फ spelling और question answer note down करना, book के exercise को copy में लिखने की जोरत नहीं है ठीक है Thank you